Hello my dear students, my name is Priyal. I welcome you all to the MM Academy. Last class में हमने SSC CGL के क्वेश्चंस ट्राई किए थे जो 2019 और 2018 में आए थे। हमने इसमें टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन लिए थे। आज मैं आपको जो बचे हुए टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन है वो कंटिन्यू कराऊंगी, प्लस सिस्टर्न एंड पाइप के क्वेश्चन भी इसी में इन्वॉल्व करूंगी, because time and work and cistern and pipe same concept पे वर्क करता है। तो हम स्टार्ट करेंगे अपनी आज की क्लास। अगर आपको पसंद आई हो मेरी लास्ट क्लास और पसंद आएगी अगर ये वाली क्लास तो please hit the like button and subscribe to our channel. तो देखिए ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। पहले मैं आपके लिए रीड करूंगी एंड मैं आपको बेसिक बताऊंगी कि इनको सॉल्व कैसे किया जाता है। लास्ट क्लासेस में मैंने आपको ऑलरेडी बेसिक बताया हुआ है। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है तो मैं अपनी स्पीड थोड़ी सी कम रखूंगी। आप जैसे जैसे क्वेश्चन आगे करते जाएंगे मैं थोड़ी थोड़ी स्पीड बढ़ाती जाऊंगी। अब देखिए हमारा क्वेश्चन बोल रहा है A B working together can complete a work in D day. अगर ए और बी साथ में कार्य करते हैं तो उनको डी डेज लग जाते हैं पूरे कार्य को साथ में कंप्लीट करने के लिए। Working alone A takes eight plus D days, working alone B takes eighteen plus D days. अब देखिए आपसे बोल रहा है अगर ए बी साथ में कार्य को स्टार्ट करते हैं, मतलब ये दोनों साथ में वर्क करते हैं तो इनको टोटल डी डेज लगते हैं। ओके, अगर ए अकेला काम करता है तो उसको कितने दिन लगते हैं, एट प्लस डी डेज लगते हैं। मतलब जो साथ में दिन लग रहे थे इनके डी डेज उससे आठ दिन एक्स्ट्रा लगने लगते हैं। अगर बी अकेला काम करता है तो उसको एटीन प्लस डी डेज लगने लगते हैं। इतना होपफुली आपको क्लियर है। अब नेक्स्ट आपको कंडीशन दी है A work for four days. अगर ए चार दिन के लिए वर्क किया, अब कुछ पार्ट ऑफ वर्क तो ए ने कंप्लीट कर लिया होगा इन चार डेज में। अब बचा हुआ जो पार्ट है वो कौन कंप्लीट करेगा, बी कंप्लीट करेगा। अब आपको बताना है कितने दिन में वो बी बचा हुआ कार्य को कंप्लीट करेगा, मतलब बचे हुए वर्क को कंप्लीट करेगा। तो देखिए आपको सिंपली यहाँ पे एक चीज समझ में आनी चाहिए, यहाँ पे ए को एक्स्ट्रा कितने दिन लग रहे हैं, डी से एट दिन एक्स्ट्रा लग रहे हैं, और यहाँ पे बी को कितने लग रहे हैं, अठारह दिन एक्स्ट्रा लग रहे हैं। अब यहाँ पे एक फॉर्मेट चलता है, क्या अगर साथ में वर्क करने में डी डेज लग रहे हैं तो इस डी डेज की वैल्यू क्या होती है, इस डी की वैल्यू होती है root over extra days of A into B. A और बी के डेज को आप मल्टीप्लाई कर देते हैं जो एक्स्ट्रा डेज रहते हैं। कितने एक्स्ट्रा डेज लग रहे हैं, ए को एट डेज एक्स्ट्रा लग रहे हैं और बी को कितने लग रहे हैं, एटीन डेज एक्स्ट्रा लग रहे हैं। अब देखिए इनको आप सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स कैरी, एट वन ज़ा एट और वन फोर्टी फोर। ओके, अब देखिए डी की वैल्यू क्या आ गई, रूट ओवर वन फोर्टी फोर, तो डी की वैल्यू हो गई आपकी ट्वेल्व डेज। इतना क्लियर हुआ? तो यहां से आपको ये अननोन मिल गया ट्वेल्व डेज। अब देखिए ए प्लस बी साथ में कितने दिन में काम कर लेंगे, टोटल ट्वेल्व डेज में। ए को कितने दिन लग जाएंगे, आठ दिन एक्स्ट्रा डी से, मतलब बारह प्लस आठ, तो ए के टोटल नंबर ऑफ डेज कितने हो गए, twelve plus eight twenty days.
इतना क्लियर हुआ? और बी को कितने दिन लग जाएँगे? 18 प्लस ट्वेल्व थर्टी डेज़ अब देखिए, आपको इंडिविजुअली डेज़ मिल गए कि ए को पूरा कार्य कंप्लीट करने में कितने दिन लगते हैं? 20 दिन लगते हैं। बी को कितने लगते हैं? 30 दिन लगते हैं। अब हमें इससे ही सॉल्व हो जाएगा ये वाला कंडीशन रेस्ट हम रब कर देते हैं ओके तो देखिए, हमारा क्या निकला? ए को कितने दिन लग रहे हैं पूरे काम को कंप्लीट करने के लिए? 20 दिन लग रहे हैं। बी को कितने दिन लग रहे हैं? टोटल 30 दिन लग रहे हैं। अब आपसे कंडीशन क्या पूछी है कि आपको फोर डेज़ ए को वर्क कराना है और रेस्ट ऑफ़ द वर्क कौन कंप्लीट करेगा? बी और आपको बताना है कितने दिन में वो कंप्लीट कर पाएगा। तो अब आप यहाँ से बेसिक करेंगे। अब देखिए, यहाँ पे आपको इंडिविजुअली इनके वर्किंग डेज़ मिल गए कि कितने दिन में ये पूरा काम कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ आप सबसे पहले क्या निकालते हैं इनका टोटल वर्क। अब टोटल वर्क क्या होता है इनका? एलसीएम। अब 20 और 30 का एलसीएम कितना हो जाएगा? 60। अब मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताई है कि 60 कैसे आता है। आपको ऐसे छोटे से छोटा नंबर ढूंढना है जिससे 30 और 20 कंप्लीटली डिविजिबल हो। तो देखिए, आपने 60 को ढूंढ लिया तो यही हो जाएगा एलसीएम। तो टोटल वर्क हो गया कितना आपका? 60। अब एफिशिएंसी कितना हो जाता है आपका? 60 डिवाइड बाय 20, तो ये एक ही एफिशिएंसी हो गई विच इज़ 3। बी की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? 60 divide by 30 which is 2। तो बी की एफिशिएंसी हो गई आपकी 2। अब देखिए, इंडिविजुअल एफिशिएंसी मिल गई आपको ए और बी की, और इस एफिशिएंसी का मतलब आप जानते ही हैं कि amount of work done per day, तो थ्री यूनिट पर डे के हिसाब से ए वर्क करेगा और टू यूनिट पर डे के हिसाब से बी वर्क करेगा। अब टोटल वर्क कितना है आपका? 60 यूनिट। इतना आपको क्लियर हुआ। अब आपसे बोल रहा है कि ए चार दिन के लिए काम करता है, तो देखिए ए एक दिन में कितना काम करता है? थ्री यूनिट, तो चार दिन में वो कितना कंप्लीट कर देगा? Three into four unit. Okay, तो amount of work completed by A in four days कितना हो जाएगा? बारह यूनिट। लेकिन देखिए बारह यूनिट तो ए ने कंप्लीट कर लिया, अब बचा हुआ वर्क कौन कंप्लीट करेगा? बी करेगा। अब टोटल वर्क कितना था? सिक्सटी यूनिट, तो बारह यूनिट ऑलरेडी हो गया, तो सिक्सटी में से क्या माइनस कर देंगे आप? बारह यूनिट। ये कौन करेगा कंप्लीट? ये बी करेगा कंप्लीट। तो देखिए कितना हो गया ये? Sixty minus twelve which is forty eight unit. इतना बचा, इतना वर्क कौन कंप्लीट करेगा? बी करेगा। अब एक दिन में बी कितना करता है? दो यूनिट पर डे के हिसाब से, तो उसको कितने दिन लग जाएँगे? डिवाइड कर दिया आपने टू से, तो आपकी आंसर कितना आ गया? ट्वेंटी फोर डेज। ओके, तो बी को टोटल कितने दिन लग गए? चौबीस दिन rest of the work complete करने के लिए। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब ये आपका SSC CGL 2019 tier two paper में पूछा गया था। अब हम और क्वेश्चन देखते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन और पूछे गए थे। अब ये वाला क्वेश्चन आप रीड कर सकते हैं, मैं आपको डायरेक्टली समझाती हूँ। आपसे बोला जा रहा है एक पर्टिकुलर कोई कॉन्ट्रैक्टर है, वो 75 डेज में पूरा वर्क कंप्लीट कर लेता है। अब 75 डेज में उसके पास लेबर कितनी अवेलेबल होती है, या फिर आप बोल सकते हो मैन कितने अवेलेबल होते हैं, 187 मैन अवेलेबल होते हैं। और हर एक दिन में वो कितना काम करते हैं? 15 घंटे काम करते हैं। अब ये तो बेसिक एस्टिमेट बन गया कि 75 दिन में इतने लेबर इतने घंटे अगर काम करते हैं तो टोटल काम इनका कंप्लीट हो जाता है। अब लेकिन बोला गया आफ्टर 65 डेज, अगर 65 डेज काम हुआ और three by fifth of the work complete कर दिया गया, कितनी लेबर के द्वारा?
187 लेबर के द्वारा। ओके, अब आपसे बोला जाए कि जो बचा हुआ काम है टू बाय फाइव वो आपको रेस्ट ऑफ द डेज़ बचे जो हैं उनमें कंप्लीट करना है। तो अब देखिए कॉन्ट्रैक्टर जो होता है उसको एक टाइम लिमिट रहती है कि आपको इतने दिन में कंप्लीट करना है काम। तो देखिए उसको टोटल डेज़ कितने मिले थे? 75 डेज़ मिले थे। अब उसने देखा कि 65 डेज़ में उसका बस three by fifth of work complete हो गया। अब बच कितना वर्क रहा है? टू बाय फिफ्थ। और डेज़ कितने बच रहे हैं? बस 10 दिन बच रहे हैं। तो उन 10 दिन में उसको कंप्लीट करना है two by fifth of the rest work, मतलब इतना वर्क उसको कंप्लीट करना है। अब कॉन्ट्रैक्टर के हाथ में एक ही चीज है कि वो क्या करेगा, मैन पावर बढ़ाएगा अपना, मतलब लेबर्स को बढ़ाएगा। तो उसने मैन पावर बढ़ा दिए और उसने क्या किया, वर्किंग आवर्स भी बढ़ा दिए। पहले पंद्रह घंटे काम कराता था वो हर दिन, अब उसने सत्रह घंटे काम लेना स्टार्ट कर दिया। अब आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन में कि कितने मैन उसने बढ़ाए जिससे दस दिन में पूरा काम कंप्लीट हो जाए जो टू बाय फिफ्थ वर्क बचा हुआ है। तो देखिए इसको हम सॉल्व करते हैं। देखिए थ्री बाय फिफ्थ को आप कैसे लिख सकते हैं, three by fifth work complete कितने दिन में हुआ, सिक्सटी फाइव डेज में कंप्लीट हुआ। और rest of the two by fifth work कितने दिन में कंप्लीट करना है, दस दिन में कंप्लीट करना है। अब इधर लेबर कितनी अवेलेबल थी पहले, 187 मैन अवेलेबल थे। ओके, अब यहाँ आपकी लेबर कितनी हो जाएगी, 187 प्लस समथिंग, आप मान लो एक्स, इतने आपके मैन हो गए। अब आपको यहाँ एडिशनल मैन की ही वैल्यू निकालनी है, मतलब इस एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ आप बेसिक फॉर्मूला यूज करेंगे। आपका बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, M one D one H one E one divide by W one equal to M two D two H two E two divide by W two. M क्या होता है, पहले कितने मैन अवेलेबल थे, D number of days work किया, एच वर्किंग आवर होता है, ई होता है एफिशिएंसी और डब्ल्यू होता है वर्क। अब ये सारी वैल्यू हम यहाँ पुट कर देते हैं। देखिए आपके मैन इनिशियली कितने थे, 187 मैन थे। अब वो कितने दिन काम कर रहे थे, 65 डेज उनने काम किया। टोटल डेज से आप कंफ्यूज मत होना, ये टोटल डेज हैं। ओके, तो देखिए उनने इनिशियली कितने दिन काम किया, 65 डेज, तो डी वन की वैल्यू कितनी हो गई, 65 डेज। अब देखिए कितने घंटे काम करते थे वो पहले, 15 घंटे, तो इंटू फिफ्टी। एफिशिएंसी की कहीं बात नहीं करी है तो ये एफिशिएंसी यहाँ पे कोई रोल नहीं करेगी अपना। ओके, अब देखिए वर्क कितना कंप्लीट कर लिया इनने, मैंने क्या बताया आपसे, three by five work completed है और यहाँ पे बचा हुआ वर्क कितना है, टू बाय फाइव। तो आप इसको ऐसे भी तो बोल सकते हैं, अगर इन दोनों का रेशो लेना चाहें आप तो इसको थ्री रेशो टू भी तो बोल सकते हैं आप, क्योंकि फाइव फाइव कैंसिल हो जाएगा। तो देखिए वर्क कितना कंप्लीट हो गया, थ्री पार्ट कंप्लीट हो गया। अब देखिए एम टू लेबर्स आपको पता करनी है। अब देखिए एम टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 187 प्लस एक्स, क्योंकि देखिए 187 पहले से मैन अवेलेबल थे, आपने कुछ और बढ़ाए। ओके, अब डेज बचे कितने थे, 65 ऑलरेडी चले गए, तो 75 माइनस सिक्सटी फाइव टेन days बचे। तो डी टू की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, 10 डेज। अब आवर्स कितने हो गए, आवर्स उन्हें बढ़ा के 17 कर दिए, तो इंटू सेवनटीन। अब डब्ल्यू टू की वैल्यू कितनी आ गई, 2 आ गई। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आपका अननोन कौन है, बस एक्स है, तो यहाँ से आपकी वैल्यू आएगी। देखिए थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा टू वन ज़ा टू फाइव ज़ा। अब इस फाइव से ये वाला फाइव जाने दो। सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन इलेवन ज़ा। अलग दिख रहा है ना आपको? लास्ट डिजिट सेवन है फ़र्स्ट डिजिट वन है तो सेवनटीन इलेवन ज़ा होगा, क्योंकि इन दोनों का सम कहाँ लिखा है? एट लिखा हुआ है। ओके तो इलेवन ज़ा चला गया। अब बच कौन कौन रहा है? आपकी इक्वेशन समथिंग ऐसी आ रही है अब। Eleven into sixty five equal to one eighty seven plus x और यहाँ क्या है आपका? कुछ भी नहीं बचा है तो इतना ही है। देखिए, अब यहाँ पे अगर आप देखें, इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इनकी यूनिट डिजिट क्या आएगी? 11 इंटू सिक्सटी फाइव अगर आप ऐसे देखो तो ये लास्ट डिजिट फाइव रहेगी, ओके? अब देखिए, जो भी डिजिट फाइव रहेगी, उसमें से आपको माइनस करना पड़ेगा ये ये 187 का सेवन तो समथिंग आपका फाइव है यूनिट डिजिट उसमें माइनस करना पड़ेगा आपको सेवन तो आप कैरी लेके इसको फिफ्टीन बनाओगे तो फिफ्टीन माइनस सेवन कितना आएगा? एट आएगा। तो आप डायरेक्टली इतना सारा सॉल्व करने से बेटर क्या करो? यूनिट डिजिट चेक कर लो। यहाँ पे सी ऑप्शन की ही एट आ रही है तो आंसर करेक्ट क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी और अगर आपके पेपर में ज़्यादा समय है तो आप इसको सिंपली सॉल्व कर लीजिए। देखिए इलेवन फाइव से कितना होता है? फिफ्टी फाइव फाइव कैरी हो गया। इलेवन सिक्स sixty six sixty six plus five seventy one तो आपका आंसर कितना हो गया? Seven one five. Seven one five में से वन एटी सेवन माइनस करिए। Seven one five minus one eighty seven. ये फिफ्टीन से सेवन गया तो ये आया आपका एट, ये हो गया आपका ten ten minus eight two, six minus one five. तो आपका आंसर आ रहा है ना फाइव ट्वेंटी एट, और यही आपका ऑप्शन में अवेलेबल है। क्लियर?